हाँ, सभी को नमस्कार और सबको बड़ा बेसब्री से इंतजार होगा। और आज से हमने आ, इस होली फेस्टिवल से एक NEW CAPSULE CLASSES START की है। ये CAPSULE CLASSES जिसके अंदर आपके सिलेबस को कवर किया जाएगा, चाहे वो एग्ज़ाम आपका हरियाणा टीजीटी या पीजीटी, राजस्थान ग्रेड 2, आपका मध्य प्रदेश पीएससी जो स्पोर्ट्स ऑफिसर है, उसके बाद टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट माध्यमिक के लिए या प्राइमरी के लिए, यूपी टीजीटी, पंजाब का टेट और जितने भी एग्जाम है लगभग सिलेबस, कॉमन सिलेबस को लेके हमने यहाँ पर CAPSULE CLASSES START की है। और जो पर्टिकुलर हरियाणा पीजीटी या डी ट्रिपल एस बी के सिलेबस से होगा, जो इनमें सिलेबस से नहीं, उसका एकदम अलग ही CAPSULE CLASS रहेगा। तो <clears throat> अब आप देखेंगे कि हमारे पास आज 11 क्वेश्चंस हैं और जिसकी तैयारी अच्छी होगी वो अटेम्प्ट ठीक देगा। बट ये ध्यान रखना है कि 11 कईयों को हताश होने की जरूरत नहीं है कि क्वेश्चंस नहीं कर पाए। थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल आपने देखा होगा एग्जाम्स के अंदर, अभी जो केवीएस का एग्जाम हुआ, हमसे जुड़े हुए बच्चों, बहुत बच्चों ने बहुत अच्छा स्कोर किया है, बड़ी खुशी है उसमें। और उसके बाद आ, आप लोग इसी तरीके से जुड़े रहें और जैसा मैंने बताया कि हमारे संग जुड़ने के लिए एक फ़ोन नंबर जरूर नोट कर लेना है, seven nine eight three six three seven double eight zero. इस नंबर पे आप कॉल ना करके सीधे व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो हमारे संग जुड़ जाएंगे। और काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं और शायद उनको अच्छा भी लग रहा होगा, क्योंकि हमने आ, जो भी जितने भी एग्जाम में डी ट्रिपल एस बी है, हरियाणा का पीजीटी टीजीटी है, यूपी टीजीटी है, उसके बाद आप देखेंगे माध्यमिक का आ, जो मध्य प्रदेश के माध्यमिक का टेट है, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, ऐसे ही प्राइमरी का, एमपीपीएससी स्पोर्ट्स ऑफिसर का, तो सबका अलग-अलग फोल्डर बना दिया गया है और आपको अलग-अलग जो आपका सिलेबस वाइज उसमें वीडियोस मिलेंगी। ये ध्यान रखना है कि जो CAPSULE CLASSES है, 370 CAPSULE CLASSES उसमें दे रखी है, उसको छोड़ना नहीं है, उसको अवश्य करना है, वो आपके लिए बहुत फायदेमंद है, ठीक है ना। और तो आज हम देखते हैं, पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले सभी को इस रंगों के त्यौहार होली की हार्दिक शुभकामना है। और आज देख रहे होंगे कि आप हमारा आर्ट मार्च, आज होली, सभी लोग होली में मशगूल होंगे, बट अपने एग्ज़ाम्स को भी ध्यान में रखने की ज़रूरत है। तो क्योंकि लगभग मैं देखता हूँ नौ, साढ़े नौ बजे तक होली का फेस्टिवल सबके घरों में स्टार्ट हो जाता है। वैसे तो सब लोग लोग मिलने वाले जो है नौ, दस बजे तक स्टार्ट करते हैं। तो इस CAPSULE CLASS को आपको देखना है और हर CAPSULE CLASS के अंदर हर सब्जेक्ट के अराउंड आगे न्यू जो हमने क्योंकि लिखा हुआ न्यू CAPSULE CLASSES, अगर 60 CAPSULE CLASSES भी कर तो लगभग पूरे सिलेबस को कवर कर देंगे। मत मैंने क्या बोला कि 370 CAPSULE CLASSES ऑलरेडी आपके ऐप के ऊपर पड़ी है, उनको अवश्य देखना है। उनको देखने के लिए आप स्टडी मटेरियल में जाएँगे तो वहाँ पर आपको स्क्रीन या पीडीएफ फ़ाइल मिलेगी उन क्वेश्चंस की। उसके बाद हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। Biacromial, clavicle, bitrochanteric tibia, bi iliac, iliac crest. आपके पास शारीरिक शिक्षा अगर अध्ययन बुक होगी तो 25 नंबर पेज अवश्य पढ़ने की जरूरत है। 25 नंबर पेज से एंथ्रोपोमेट्रिकल बेस बता रखा हमने, आधार, उनको जरूर देखना है क्योंकि सबके सिलेबस में वो है। तो आप देखेंगे बाईकॉन्डिलर, बाईकॉन्डिलर का मतलब अगर आपने देखा होगा, ये हाथ देख रहे हैं आप, ये आप ये दोनों तरफ निकला हुआ देख रहे हैं आप, हड्डी निकली हुई है ये, ठीक है। ये जो हमारी ह्यूमरस हड्डी है, ह्यूमरस का दोनों ये निकला हुआ है, ये इसको कॉन्डिलर बोलते हैं। अब दो हो गए तो बाई कॉन्डिलर हो गए। तो बाई कॉन्डिलर एक तो हम यहाँ देखते हैं ह्यूमरस की हड्डी का, दूसरा आपकी फिमर हड्डी का, घुटने के पास, नी के पास देखते हैं हम लोग। तो बाई कॉन्डिलर एक तो एल्बो के पास हो गया और एक नी के पास हो गया। नी के पास वाला उसको कहेंगे हम बाई कॉन्डिलर किसका, हमने फिमर बोन का, और यहाँ पर ह्यूमरस बोन का। तो ये ह्यूमरस लिखा है, बिल्कुल सही है ये। फिर आगे देखते हैं हम लोग, इसके आगे आप देखेंगे कि अगला बोलता है कि बाई एक्रोमियल। अब देखना बाई एक्रोमियल क्या हुआ, आपने एक्रोमियल प्रोसेस देखा होगा। अगर मैं ये हाथ उठा रहा हूँ, हाथ उठा रहा हूँ तो यहाँ पर आप देखें जो क्लेविकल हड्डी है जिसको कॉलर बोन बोलते हैं हम, ये कॉलर बोन किससे जुड़ी हुई है, हमारी स्कैपुला से जुड़ी हुई है। तो स्कैपुला और क्लेविकल के बीच में प्रोसेस होता है, कुछ ना कुछ हिल रहा है आपस में, मूवमेंट हो रहा है हल्का हल्का, स्लाइटली मूवेबल। तो ये जो भाग ये जुड़ रहा है इसको कहते हैं एक्रोमियल। अब बाई एक्रोमियल का मतलब ये क्लेविकल का एंड पॉइंट, इधर का एंड पॉइंट, इन दोनों के बीच की दूरी बाई एक्रोमियल बोलते हैं, बाई एक्रोमियल डायमीटर या बाई एक्रोमियल विड्थ। ये हमारे एंथ्रोपोमेट्रिकल मेजरमेंट होते हैं। कुछ चार पाँच नाम ऐसे हैं जिनको आपको समझना है बस। तो बाई एक्रोमियल क्लेविकल हड्डी से जुड़ा हुआ है, बिल्कुल सही लिखा हुआ है। फिर आप देखते हैं बाई ट्रोकेंट्रिक, बाई ट्रोकेंटा आप अगर पढ़ो, पढ़ा होगा आपने, ह्यूमरस बोन, ह्यूमरस बोन में ट्रोकेंटा होता है। ट्रोकेंटा कैसे होता है ध्यान देना, अगर मैंने ये हड्डी आ रही है ह्यूमरस की हड्डी, वो ऊपर साइड में यूँ ऐसे करे झोल दे रखा है, मतलब जरा सा ये घूम रखी है, वो ट्रोकेंटा कहलाता है। तो बाई ट्रोकेंट्रा का मतलब ह्यूमरस हड्डी जो हमारी हिप, मतलब जो हमारी हिप बोन से जुड़ रही है, ठीक है, जो हमारी हिप बोन से जुड़ रही है, तो वो जो उसका बाहरी भाग जो हमारी हिप बोन में जुड़ रहा है, ठीक है ना, मतलब हमारा जो एसिटाबुलम कैविटी के अंदर वो एंटर कर रहा है, वो दोनों दोनों एक हमारा फिमर का इधर वाला भाग, एक इधर वाला भाग, इन दोनों के बीच को हम क्या बोलते हैं, बाई ट्रोकेंट्रिक बोलते हैं। बट यहाँ पर जो टीबिया लिखा है ये गलत लिखा हुआ है, ये अगर फिमर लिखा होता तो सही होता। जो हमारी इनोमिनेट बोन होती है, इनोमिनेट बोन मतलब हिप बोन, हिप बोन में जो हमारा फिमर हड्डी जब लगती है तो उसके बाहरी बाहरी दोनों साइड वाले भाग को हम बाई, बाई का तो दो, ट्रोकेंट्रिक कहलाता है। तो यहाँ पर ये गलत दे रखा है। अगला देखिए बाई इलियक, बाई इलियक का मतलब जो हमारी हिप बोन होती है, हिप बोन का ऊपरी भाग इलियक, और इलियक का भी आप देखेंगे सबसे सिरे को क्या बोलते हैं, क्रेस्ट बोलते हैं। तो बाई इलियक क्रेस्ट, ठीक है, बाई इलियक क्रेस्ट, तो बाई इलियक क्रेस्ट मतलब बाहरी भाग, उस इलियक के बाहरी भाग को बाई इलियक क्रेस्ट कहते हैं हम लोग। तो बाई इलियक क्रेस्ट हमारे इलियक क्रेस्ट से जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पर गलत क्या हो गया, बाई ट्रोकेंट्रिक गलत हो गया। <clears throat> ये हमारा एंथ्रोपोमेट्री से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आपके पास हमारी शारीरिक शिक्षा एक समग्र अध्ययन ये वाली बुक होगी, इस बुक के अंदर आपके 25 नंबर पेज से स्टार्ट है, ये 25 नंबर पेज से ये चैप्टर स्टार्ट है, मुश्किल 4-5 पेज का है, उसको पढ़ना बहुत जरूरी है। फिर आप देखते हैं नेक्स्ट है, निम्न में क्या गलत है, weight in KG upon height in metre का क्यूब, ये 3 लिखा हुआ है, तो इसके आगे पीआई लिखा है, ponderal index, ponderal index, P से ponderal, P O N D E R A L, ponderal index, index का मतलब एक नॉर्म्स, तो weight in KG upon height in metre का क्यूब अगर होता है तो ये पॉन्डरल इंडेक्स का हमारा सूत्र होता है। ये भी आप उसी 25 नंबर पेज पे देखेंगे, आगे बढ़ेंगे तो आपको पॉन्डरल इंडेक्स मिलेगा। उसके बाद एक्सिलरेशन, त्वरण, भाई न्यूटन का लॉ आपने देखे होंगे, सबसे पहले नियम को हम बोलते हैं लॉ ऑफ इनर्शिया, मतलब जड़त्व का नियम। दूसरा नियम त्वरण का नियम, या इसको लॉ ऑफ मोमेंटम बोलते हैं, संवेग का नियम भी कहते हैं हम। और तीसरा होता है क्रिया प्रतिक्रिया का नाम, law of action and reaction. तो जो सेकंड लॉ, अगर हम न्यूटन के लॉ को जब हम एकदम डेरिवेट करते हैं तो उसके अंदर आपने देखा होगा F equal to M A होता है, force equal to mass into acceleration होता है। अब यहाँ पर इसने पूछा एक्सेलरेशन क्या होगा, यहाँ देखने की जरूरत है, force equal to mass into acceleration, यहाँ देखना है आपको, force equal to mass into acceleration M A. अगर हमें एक्सेलरेशन निकालना है तो क्या होगा, एफ ए को हम यहीं छोड़ देंगे हम, तो ये एम कहाँ चले जाएगा, नीचे आ जाएगा। तो ये बिल्कुल सही लिखा है, A equal to acceleration equal to F upon M, बिल्कुल सही लिखा, ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन है। उसके आगे देखिए weight in KG upon height in metre का स्क्वायर, सबको पता हो BMI body mass index, body mass index का फॉर्मूला ही होता है weight in KG upon height in metre का स्क्वायर, बिल्कुल सही। फिर हम क्या करते हैं, इसके इंडेक्स में देखते हैं, इंडेक्स मतलब नॉर्म्स बना हुआ है भाई, 18 तक है तो हम बोलते हैं अंडर वेट, 18 से 25 को नॉर्मल वेट, 25 से 30 को हम क्या बोलते हैं, आप बोलते हैं ओवर वेट, 30 से ऊपर जैसे बढ़ता ओबेसिटी स्टार्ट कर देते हैं हम लोग। अब अगला आता है स्ट्रोक वॉल्यूम। अगर आपने सर्कुलेटरी सिस्टम में कार्डियक आउटपुट पढ़ा होगा तो कार्डियक आउटपुट का मतलब क्या होता है, हमारे हार्ट द्वारा एक मिनट में पंप की गई रक्त की मात्रा। तो कार्डियक आउटपुट का फॉर्मूला होता है stroke volume into heart rate, stroke volume into heart rate होता है। तो आप देखेंगे तो यहाँ पर stroke volume into heart rate होता है, तो आप देखेंगे cardiac output, cardiac output equal to stroke volume into heart rate होता है। अब यहाँ इसने फॉर्मूला पूछा स्ट्रोक वॉल्यूम, स्ट्रोक वॉल्यूम पूछ रहा है तो कार्डियक आउटपुट के नीचे हार्ट रेट आ जाएगा, बट यहाँ पर कार्डियक आउटपुट इनटू बीएमआर दे रखा है, ये गलत दे रखा है, इसलिए इसका डी आंसर इसका होगा, क्वेश्चन नंबर 2 का डी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम। <clears throat> ठीक है, हाँ, लोग पूछ रहे हैं कि बुक मार्केट में आ गई है, अभी बुक मार्केट में नहीं आई है। आप ये जो बुक है अब आप इस बुक को ले लीजिए अभी भी, जिसके पास नहीं है। ठीक है, उसके बाद अगला आता है निम्न में क्या विषम है, आईओसी, आईसीसी, ओसीए, एसएओसी। बहुत ढंग से ढंग से सोचा जाए तो आईओसी क्या, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है ना, मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट होते हैं इसके अंदर, ऐसा नहीं कि खाली एक ही खेल होगा, कई खेल होते हैं आईओसी जो ऑर्गेनाइज कराती है Olympics. ICC international cricket council, ये खाली क्रिकेट से संबंधित है। OCA Olympic council of Asiad, Asian खेल जो होते हैं इसी में ऑर्गेनाइज होते हैं, ये भी मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट है। उसके बाद SAOC South Asian Olympic Council, जो सैफ गेम होते हैं, ये भी मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट होते हैं। तो यहाँ पर हमारा ऑड क्या हो गया, आईसीसी ऑड हो गया, क्योंकि ये सिर्फ क्रिकेट से संबंधित है।
क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर बोला ossein blood, mucin muscle, chondrin cartilage, collagen tendon. ये क्या लिखा हुआ है? प्रोटीन मैट्रिक्स। क्या होता है? हमारी बॉडी जो बनी हुई है प्रोटीन की बनी है। हमारे शरीर में कोई भी चीज देखेंगे आपको प्रोटीन से बना हुआ मिलेगा, प्रोटीन जरूर होगा। तो आप देखते हैं ओसीन ब्लड, भाई अगर ब्लड के अंदर प्रोटीन है तो कौन सा प्रोटीन है? ग्लोबिन है। याद रखना जिस नाम के पीछे I N लग गया इसका मतलब प्रोटीन है। तो यहां पर बोला ओसीन, ओसीन तो हमारे बोन के प्रोटीन मैट्रिक्स का है बोला जाता है, बोन्स के प्रोटीन मैट्रिक्स को। अगर ब्लड की बात करते हैं तो सुना होगा हीमोग्लोबिन, ग्लोबिन का मतलब प्रोटीन होता है, तो यहां पर यह गलत दिख रहा है। Mucin, M U C I N E, mucin. अगर आप म्यूसिन देखते हैं तो म्यूसिन क्या है? आपके मसल्स के प्रोटीन मैट्रिक्स को कहते हैं, बिल्कुल सही है। मसल्स में अंदर और प्रोटीन पाए जाते हैं, एक्टिन, मायोसिन आपने देखा होगा, एक्टिन के अंदर दो और पाए जाते हैं, आपने देखा होगा, ठीक है ना। तो ये बिल्कुल सही लिखा। कॉन्ड्रिन कार्टिलेजेस, अगर आपने टाइप्स ऑफ जॉइंट्स जब पढ़ा तो देखा होगा जॉइंट्स को जो स्लाइटली मूवेबल जॉइंट्स होते हैं, कार्टिलेजिनस जॉइंट होते हैं, उनको अलग-अलग प्रकार में बांटा गया है। वो किस आधार पर बांटा गया है? इस कार्टिलेजेस के कारण, हायालाइन कार्टिलेज और दूसरा फाइब्रो कार्टिलेज के आधार पर अलग-अलग बांटा गया उनको। तो यहां पर कॉन्ड्रिन कार्टिलेज का प्रोटीन मैट्रिक्स है। फिर आता है टेंडन। टेंडन के अंदर कोलेजन भी होता है, कोलेजन एक प्रोटीन मैट्रिक्स। अगर आप देखें कोलेजन तो इस ओसिन से जुड़ा हुआ है, बट ये टेंडन से भी जुड़ा हुआ है। तो यहां पर आप देखेंगे गलत हमारा क्या होगा, ए ऑप्शन हमारा गलत होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में क्या गलत है? कोन, न्यूरॉन, नेफ्रॉन, एल्वियोलाई। आपने ये देखा, कोन कोशिका होती है जो हमारे आंख के अंदर पाई जाती है। कोन क्या करता है? हमारे रंगों के अंदर वर्गीकरण करना बताता है। आंख से हम जब देखते हैं तो कौन सेल जो होते हैं वो बताते हैं लाल दिख रहा है, नीला दिख रहा है, काला दिख रहा है, पीला दिख रहा है, कैसा दिख रहा है, वो कौन सेल काम करते हैं। एक रॉड सेल भी होते हैं हमारे आंखों के अंदर। रॉड सेल क्या करते हैं? अंधेरे और उजाले में फर्क करना बताते हैं। तो यहां पर कौन आई से न्यूरॉन, न्यूरॉन किसे कहते हैं? नर्व्स के सेल्स को कहते हैं, तंत्रिका सेल्स, तंत्रिकाओं को हम न्यूरॉन कहते हैं, नर्व्स, बिल्कुल सही लिखा है। नेफ्रॉन लीवर, गलत लिखा हुआ है, लीवर से संबंधित नहीं है।
अगर आप नेफ्रॉन देखेंगे, नेफ्रॉन किससे संबंधित है? किडनी से, गुर्दों से संबंधित है। गुर्दों से संबंधित यहाँ पर यह गलत दे रखा है, यहाँ पर किडनी होनी चाहिए थी, गुर्दे होने चाहिए थे। उसके बाद एल्वियोलाई, भाई वाकई में अगर आप देखेंगे श्वसन तंत्र की जो इकाई होती है एल्वियोलाई होती है। फेफड़ों के अंदर सबसे छोटी इकाई जो एल्वियोलाई होती है, जहाँ पर गैसेस एक्सचेंज प्रोसेस होता है, या हम कहेंगे डिफ्यूजन प्रोसेस होता है, मतलब गैसों का आदान प्रदान, ऑक्सीजन आई कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने का काम एल्वियोलाइज में होता है। तो यहाँ पर हमारा आंसर सी हुआ, नेफ्रॉन। <clears throat> उसके बाद देखते हैं हम नेक्स्ट, निम्न में क्या गलत है? G T W Patrick play is life, इसका मतलब प्ले थ्योरी की बात कर रहा है, खेल मनोविज्ञान, तो जो प्ले थ्योरीज हैं जीटी, आप देखेंगे G T W Patrick, Lord Kames, इन सबने रिक्रिएशनल थ्योरी दी थी, मनोरंजनात्मक धारणा दी थी। बट यहाँ पर play is life, play is life किसने दिया था? जॉन डुई ने दिया था, प्ले इज लाइफ। तो ये गलत दे रखा है यहाँ पर, साफ साफ दिख रहा है यहाँ पर ये। तो यहाँ पर देखेंगे हर्बर्ट स्पेंसर सरप्लस एनर्जी, बिल्कुल सही लिखा हुआ है। कार्ल ग्रूस प्री एक्सरसाइज, अगर कार्ल ग्रूस को देखते हैं आप तो कार्ल ग्रूस ने एंटीसिपेटरी या हम बोलते हैं प्री एक्सरसाइज थ्योरी दी थी कार्ल ग्रूस ने। उसके अरिस्टोटल ने सोशल थ्योरी दी, सोशल थ्योरी दी अरिस्टोटल ने। तो आपने देखा यहाँ पर कि ये हमारी प्ले थ्योरी से संबंधित प्रश्न थे, तो आपको सम-, देखा होगा, आपने समझ लिया होगा इसको। तो अगला हम आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम आगे। हम्म, नेक्स्ट है हमारा आगे अगला क्वेश्चन कि निम्न में क्या गल, अ, सिर्फ निम्न में क्या विषम है, इसमें ये आंसर, निम्न में क्या विषम है? NCC, IOA, NSS, scout. NCC यह वॉलंटरीली ऑर्गेनाइजेशन है, स्वयंसेवी संस्था है NCC. IOA Indian Olympic Association, ये स्वयंसेवी संस्था नहीं है। एनएसएस नेशनल सर्विस स्कीम, राष्ट्रीय सेवा योजना, वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन है। स्काउट या गाइड या रोवर्स या रेंजर, ये सब क्या है, हमारी वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन है, बट ये नहीं है, इसलिए यहाँ पर ऑड हो गया, बी ऑप्शन हमारा ऑड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, निम्न में क्या गलत है। लॉकहार्ट मैकफर्सन ने एक टेस्ट बनाया था, वो टेनिस का टेस्ट नहीं था, वो बैडमिंटन का टेस्ट था। अगर आप बैडमिंटन के टेस्ट देखेंगे, Miller wall volley test, Lockhart MacPherson test, उसके फ्रेंच शॉर्ट सर्विस टेस्ट, कई टेस्ट बने हुए हैं बैडमिंटन के। SAI badminton test, sport authority of India ने हर के टेस्ट बना दिए हैं, ठीक है। आपके सिलेबस में देख रहा हूं साई का जरूर जिक्र किया गया है, इसलिए साई के टेस्ट अवश्य आप देखने की जरूरत है आपको, ठीक है। उसके बाद आता है मैकडोनल्ड सॉकर टेस्ट।
सॉकर मतलब फुटबॉल के टेस्ट आप देखेंगे, McDonald soccer test Lloyd G McDonald ने बनाया था। फिर Johnson, William G Johnson, Johnson soccer test, Crew soccer test, कई सॉकर टेस्ट बने हुए। तो ये सॉकर का टेस्ट बना हुआ है। ब्रेडी, ब्रेडी वॉलीबॉल टेस्ट, ये वॉलीबॉल का टेस्ट है। रसल लेंज वॉलीबॉल टेस्ट है। देखो साई का तो हर गेम में टेस्ट बना दिया है, भारत सरकार ने हर खेलों के टेस्ट बना दिए, तो ध्यान रखना है आपको। उसके बाद Lalique basketball test, Johnson basketball test, Knox basketball test, Lalique basketball test. तो ये बास्केटबॉल, तो यहाँ पर देखा टेनिस, ये गलत दे रखा है। अगर टेनिस के टेस्ट देखे जाए, Dyer tennis test, Hewitt tennis test, ठीक है ना, तो यहाँ पर ये गलत है, इसलिए यहाँ पर आठ का ए, ठीक है। अगला आप देखेंगे नेक्स्ट, हाँ, उसके बाद अगला पॉइंट है निम्न में क्या गलत है। Cover drive in cricket, cricket के अंदर कवर ड्राइव मार रहे हैं आप, तो यहाँ पर कौन सा लीवर लगेगा। मैंने हमेशा जब भी पढ़ाया, मैंने समझाया कि hitting, kicking, throwing, hitting, kicking, throwing, smashing, sweeping, ऐसे वर्ड्स के अंदर थर्ड क्लास लीवर यूज होता है। और खेलों में सबसे अधिक जो लीवर यूज होता है वो थर्ड क्लास लीवर। याद रखना, जब किसी उपकरण को हम मार रहे हैं, हॉकी की गेंद रखी आपने हिट किया, थर्ड क्लास लीवर लगेगा। क्रिकेट के अंदर बॉलर आ रहा बॉलिंग कर रहा है, थर्ड क्लास लीवर लगेगा, ये ध्यान। आप लीवर की वीडियोस को जाके देखेंगे ऐप पे तो बहुत अच्छा समझ में आएगा आपको, ठीक है ना। सबकी वीडियो आप इसके पूरे टेस्ट एंड मेजरमेंट की वीडियोस बनी हुई हैं। अब आप देखेंगे यहाँ पर आ, जितने प्ले थ्योरीज हो गया, आपके सभी आपके जितने भी सिस्टम्स हैं, ठीक है ना, आप ये आप देखेंगे एंथ्रोपोमेट्रिकल मेजरमेंट देखेंगे, उस सबके ऊपर हमने वीडियोस बना रखी है, इसको देखेंगे तो आपको काफी कुछ क्लियर होगा। हाँ, कई चीजों की, कई टॉपिक की अगर वीडियोस नहीं है तो वो बनाई जा रही है और डाली जा रही है उस ऐप के ऊपर, ठीक है ना। तो आप देखेंगे <coughs> थर्ड क्लास लीवर बिल्कुल सही लिखा हुआ है। उसके बाद है heading in football. Heading in football के अंदर अगर आप देखेंगे ढंग से, हेड मारते हैं जब बॉल और हमारा जो सिर का भार, ये तो क्या हो गया, हमारा वेट हो गया। उसके बाद आप देखेंगे हमारी जो मसल्स होती है यहाँ पर, स्टर्नोक्लीडोमेस्टॉइड मसल, नेक मसल जिसको कहते हैं, स्टर्नोक्लीडोमेस्टॉइड, क्योंकि ये स्टर्नम से जुड़ी है, क्लीडो मतलब क्लेविकल से जुड़ी हुई है, और मेस्टॉइड मतलब मेस्टॉइड हड्डी से जुड़ी हुई है। तो यहाँ पर अगर हेड मारते हैं तो मसल्स का जो इंसर्शन भाग होता है वो हमारे कहाँ पर होता है, स्टर्नम के पास होता है।
उसके बाद जॉइंट यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर जब ऐसे हेड हम मार रहे हैं, ऐसे हेड मारते समय आप देखेंगे हमारा ऑसिपिटल और सर्वाइकल वन बोलते ना, एटलांटो ऑसिपिटल जॉइंट, तो बीच में हमारा एक्सिस आ गया, तो ये कौन सा हो गया, लीवर। इसको बहुत अच्छी तरीके से लीवर को हमने समझा रखा है। ये फर्स्ट क्लास लीवर है और यहाँ इन्होंने दे रखा है सेकंड क्लास लीवर, ये गलत दे रखा है। फिर आता वेट लिफ्टिंग, जहाँ भी आपको लगता है बल की आवश्यकता पड़ रही है, फोर्स की आवश्यकता पड़ रही है, वहाँ सेकंड क्लास लीवर लगेगा। ठीक है, बिल्कुल सही लिखा हुआ है। High drive kick in football, football के अंदर किक कर रहे हैं, बॉल को ऊपर मार रहे हैं जोर से, तो मैंने अभी बताया था किकिंग, हिटिंग, स्मैशिंग, ठीक है ना, स्पाइकिंग, स्वीपिंग, इन सब में थर्ड क्लास लीवर, ये थर्ड क्लास लीवर लिखा है, तो यहाँ पर आंसर हमारा क्या हुआ, बी ऑप्शन हुआ, नहीं था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं, Paralympics 1948, winter Olympic 1928, summer Olympic 1896, special Olympic 1968। मतलब ये इसका फाउंडेशन ईयर्स की बात की जा रही है। पैरालंपिक्स जो विकलांगों के लिए है, जो सबसे पहली बार 1948 जो लंदन ओलंपिक हुआ था तभी इसकी नींव रखी गई थी, शुरुआत की गई थी। और लुडविग गटमैन जो एक लुडविग गटमैन जो थे न्यूरोसर्जन थे, उन्होंने ये स्टार्ट किया था, क्योंकि जब वो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो बड़े विकलांग हो गए थे, मानसिक रूप से परेशान थे, उन लोगों के लिए खेल स्टार्ट किया था। तो लुडविग गटमैन ने 1948 लंदन ओलंपिक था, उसी में ही इन्होंने पैरालंपिक स्टार्ट किया था। पैरालंपिक का वर्ष उसी वर्ष में होता है जिसमें समर ओलंपिक होता है, ठीक है ना। उसके विंटर ओलंपिक्स, विंटर ओलंपिक्स अगर मैं कहूं कि ओलंपिक किसकी देन कही जाती है तो बोलते हैं बैरन डी की पियरे कुबर्टिन द्वारा स्टार्ट किया गया था, ठीक है ना। कुबर्टिन ने ही विंटर ओलंपिक 1924, उन्नीस सौ, 1924 में पेरिस में ओलंपिक हुआ था। पेरिस में चेमोनिक्स करके एक जगह थी, वहाँ पर इन्होंने ओलंपिक स्टार्ट किया था, विंटर ओलंपिक। तो इसकी देन किसकी कही जाती है, बैरन डी पियरे कुबर्टिन की, जिसको फादर ऑफ मॉडर्न ओलंपिक कहा जाता है, उन्हीं की देन कही जाती है। फिर आता समर ओलंपिक 1896 में, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर आप देख रहे थे पहले तो ये गलत दे रखा है, 1928 दे रखा है, गलत है, 1924 होना चाहिए ये। समर ओलंपिक कुबर्टिन ने स्टार्ट किया, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे स्पेशल ओलंपिक्स 1968, बिल्कुल सही 1968। और जो अमेरिका के राष्ट्रपति कैनेडी थे, उनकी बहन ने यह स्टार्ट किया था। उनकी बहन का नाम Eunice Kennedy, E E U N I C, फिर कैनेडी की spelling K E double N E D Y, Eunice Kennedy Shriver, S H R I V E R, Shriver. इन्होंने स्टार्ट किया था 1968 में स्पेशल ओलंपिक। मतलब अगर देखा जाए तो जो मानसिक रूप से है ना, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी जो होती है वो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं स्पेशल ओलंपिक के अंदर। तो आपने देखा यहाँ पर इसका आंसर क्या हुआ, विंटर ओलंपिक गलत दे रखा, 1924 होना चाहिए। आज का लास्ट ग्यारहवां क्वेश्चन कि निम्न में क्या विषय में centre circle, 16 yard circle, penalty area, goal area. अगर ढंग से देखते हैं तो इसमें ऑड क्या दिख रहा है हमें, इसमें साफ साफ ऑड दिख रहा है कि सेंटर सर्किल कहाँ होगा, कई खेलों में भी होता है, बास्केटबॉल में भी होता है, फुटबॉल में भी होता है, ठीक है, है ना। बास्केटबॉल में कितना होता है, उसका जो रेडियस होता है 1.80 मीटर होता है। फुटबॉल में कितना होता है, 10 यार्ड का रेडियस होता है। उसके बाद 16 यार्ड सर्किल हॉकी में यूज होता है। फिर आप देखेंगे पेनल्टी एरिया, अगर पेनल्टी एरिया देखा जाए तो फुटबॉल में देखा जाता है, हैंडबॉल में भी होता है। गोल एरिया देखा जाए तो गोल एरिया जो होता है वो फुटबॉल के अंदर होता है, जिसके अंदर जो हमारा जो गोल, कभी बॉल बाहर चली जाती है एंड लाइन से, तो बॉल को उसी गोल एरिया की लाइन पे रखा जाता है। तो goal area, penalty area, centre circle, penalty arc, ये सब फुटबॉल से संबंधित है। बट यहाँ पर 16 यार्ड सर्किल जो ये हॉकी संबंधित, तो ये यहाँ पर ऑड हो गया। <clears throat> तो आपने देखा ये हमारे 11 क्वेश्चंस, अगर 11 में से अगर आपके लगभग 8 या 9 सही होते तो आप बिल्कुल सही रास्ते पे चल रहे हैं, बिल्कुल। और ये CAPSULE CLASSES हमने आज से स्टार्ट की है, न्यू CAPSULE CLASSES करके, और ये लगातार डेली क्लासेस चलेंगी। जो हमारे संग जुड़ना चाहता है, मैं दोबारा से नंबर फ्लैश कर दे रहा हूँ, आप इस नंबर पे आप व्हाट्सएप कीजिए तो हमारे संग जुड़ सकते हैं। और बहुत अच्छा मौका है क्योंकि एग्जाम्स पास में ही हैं, तो CAPSULE CLASSES बहुत काम आएँगे। और अगर आप हमारे से जुड़ गए तो थ्री सेवेंटी, तीन सौ सत्तर CAPSULE CLASSES ऑलरेडी आपको बनी हुई मिलेंगी। और उनको देखने का तरीका, जब भी जो भी CAPSULE CLASS का फाइल नेम आप देख रहे हैं, उस फाइल नेम को सीधे स्टडी मटेरियल पे जाके देखेंगे तो सेम उसी का स्क्रीनशॉट या पीडीएफ होगा जिसकी वीडियो आपको मिलेगी। तो इसी तरीके से आप जुड़े रहें। हाँ, मैं एक फ़ोन नंबर जरूर अवश्य लिख दे रहा हूँ यहाँ पर, आप फ़ोन नंबर नोट करने की ज़रूरत है कि आप देखेंगे हमारा फ़ोन नंबर है seven nine eight three six three seven double eight zero. इस नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं हमसे जुड़ने के लिए। ऑल द बेस्ट सभी को, जय हिंद, जय भारत। और अपने पूरे परिवार के संग, अपने सुंदर परिवार के संग आप होली फेस्टिवल का मजा लीजिए। और इसी तरीके से आप जुड़े रहिए। Thank you सभी को। और ये न्यू CAPSULE CLASSES डेली आपको मिलेंगी। कोशिश तो ये थी कि आज सेवन सात बजे स्टार्ट की जाए, तो इसी समय मॉर्निंग के अंदर ये CAPSULE CLASSES आपको डेली मिलेंगी। ऑल द बेस्ट सभी को, थैंक यू सभी को, जय हिंद, जय भारत।